हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Quicker Study में। मैं इकबाल बेस्ट। इस वीडियो के माध्यम से दोस्तों आपके यहाँ पर महत्वपूर्ण क्वेश्चनों को कराऊंगा। दोस्तों आपके Indian Army के लिए बेहद महत्वपूर्ण यहाँ पर क्वेश्चन है और सभी एग्जाम के लिए दोस्तों आपके बेहद खास क्वेश्चन है। इनको आप देखेंगे दोस्तों, बार बार पूछे गए हैं एग्जाम में और हमने यहाँ पर आपके लिए लिए हैं। तो आप इत्मीनान से दोस्तों पूरी वीडियो को देखेंगे और इस सभी क्वेश्चन को दोस्तों ध्यानपूर्वक पढ़ेंगे। और यहाँ पर देखिए, शुरू करने से पहले एक छोटी सी दरख्वास्त करना चाहेंगे दोस्तों, यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा दोस्तों हमारी वीडियो को प्रथम पाने के लिए, क्योंकि दोस्तों आपको रोज़ ही मिलती है यहाँ पर नई नई वीडियो एग्जाम के आधार पर और आर्मी के आधार पर दोस्तों नए नए टॉपिक। तो आइए शुरू करते हैं इतना से दोस्तों, आप वीडियो को देखिएगा और इन क्वेश्चनों का दोस्तों आनंद उठाइएगा। देखिए पहला क्वेश्चन आपका यहाँ पर क्या है, हमने यहाँ पर देखिए सामान्य ज्ञान और दोस्तों सामान्य विज्ञान के क्वेश्चन लिए हैं, जीके और जीएस के। देखिए पहला क्वेश्चन आपका क्या दिखता है दोस्तों, सोने को साफ करने अथवा दोस्तों आप कह सकते हैं गलाने के लिए जो विलयन आपका होता है दोस्तों कौन सा होता है। आपको सोल्यूशन बताना है दोस्तों जो गोल्ड को क्या करता है, साफ करता है, क्लीन करता है दोस्तों। ये दोस्तों आपका यहाँ पर एक्वा रेजिया होगा या गैंग होगा या यशदलेपन होगा या पारद मिश्रण होगा। ये दोस्तों आपका यहाँ पर हो जाएगा एक्वा रेजिया दोस्तों। दोस्तों आपका ऑप्शन नंबर ए वाला दिखता है, ए वाला आप टिक कर देंगे। तो ये दोस्तों यहाँ पर देखिए सोने को पिघला देता है, तो इसका प्रयोग सोनार लोग करते हैं अपने यहाँ पर आभूषणों को साफ करने के लिए या फिर उनको पिघलाने के लिए। अगला यहाँ पर देखिए दोस्तों, वल्कलीकरण में किनको गर्म किया जाता है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। वल्कलीकरण आपको पता होना चाहिए दोस्तों। वल्कलीकरण का मतलब होता है दोस्तों रबर को कठोर बनाने के लिए जो क्रिया होती है वो आपकी वल्कलीकरण कहलाती है। अब इसमें देखिए किसको गर्म किया जाता है, रबर व सल्फर को, या फिर रबर और आयरन को, या फिर कॉपर और जिंक को, या फिर कोई नहीं। ये दोस्तों आपका यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए वाला हो जाएगा, रबड़ और सल्फर को। दोस्तों रबड़ और सल्फर को दोनों को गर्म किया जाता है, जिससे दोस्तों यहाँ पर कठोर होता है रबड़, कठोरतम अवस्था में बदलता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, चाकू से काटी जा सकने वाली धातुएं। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। चाकू से हम जिन वस्तुओं को काट सकते हैं उनका आपको नाम बताना है दोस्तों। आयरन और एल्युमिनियम होगा, या कॉपर और गोल्ड होगा, या फिर दोस्तों आपका सोडियम और पोटेशियम होगा, या Ag और Au अर्थात सिल्वर और गोल्ड। दोस्तों आपका यहाँ पर हो जाएगा सोडियम और पोटेशियम। ऑप्शन नंबर आपका सी वाला सही हो जाएगा। इनको हम आसानी से चाकू से काट सकते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, मंदिर निर्माण की कला का प्रारंभ कब से हुआ। दोस्तों यहाँ पर देखिए जब मंदिरों का निर्माण हुआ इसकी कला का प्रारंभ हमें इतिहास में कहाँ से मिलता है आपको बताना है। मौर्य काल से या सल्तनत काल से या गुप्त काल से या कोई नहीं। ये दोस्तों हमें यहाँ पर देखिए गुप्त काल से ही मिलता है। ऑप्शन नंबर आपका सी वाला सही हो जाएगा, गुप्त काल, जो आपका यहाँ पर प्रारंभिक काल माना जाता है दोस्तों। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, बाजार नियंत्रण प्रणाली किसने अपनाई। दोस्तों यहाँ पर देखिए बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। बाजार नियंत्रण प्रणाली किसने अपनाई थी? ये अकबर ने, या अलाउद्दीन खिलजी ने, या जलालुद्दीन मोहम्मद ने, या फिर तुगलक ने। ये दोस्तों आपके यहाँ पर हो जाएगा अलाउद्दीन खिलजी ने दोस्तों। तो ऑप्शन नंबर आपका बी वाला सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, श्वेत क्रांति के जनक कौन है? ये दोस्तों यहाँ पर देखिए श्वेत क्रांति के जनक आपको बताना है। श्वेत क्रांति आपको पता होगा दोस्तों, श्वेत क्रांति मतलब आपको पता होगा दोस्तों जो दुग्ध उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए यहाँ पर क्रांति हुई थी। अब इसमें देखिए कौन यहाँ पर जनक माने जाते हैं, इसके आपको बताना है। वर्गीस कुरियन या फिर आर.के. कृष्णन या कोई नहीं या फिर डी.के. राव। ये दोस्तों हो जाएंगे वर्गीस कुरियन। ऑप्शन नंबर आपका ए वाला सही हो जाएगा, इन्हीं को श्वेत क्रांति का जनक माना जाता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, शेरशाह सूरी का मकबरा कहाँ पर स्थित है? शेरशाह सूरी का आपको बताना मकबरा कहाँ पर स्थित है? बलिया में, सासाराम में, रायगढ़ में या चित्रकूट में? ये दोस्तों आपके यहाँ पर हो जाएगा सासाराम में दोस्तों, बिहार सासाराम में। तो ऑप्शन नंबर आपका बी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत बार आता है। पानीपत का प्रथम युद्ध आपको बताना है दोस्तों। ये दोस्तों आपका 1526 में या फिर 1751 में या फिर 1826 में या फिर कोई नहीं। ये दोस्तों आपका यहाँ पर हो जाएगा 1526 में दोस्तों। ऑप्शन नंबर आपका ए वाला सही हो जाएगा। और आपको सभी पता होने चाहिए दोस्तों, पानीपत के 3 युद्ध हुए थे, तीनों को आपको पता होना चाहिए और किनके बीच में हुआ ये भी आपको मालूम होना चाहिए दोस्तों। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, नागार्जुन बांध किस नदी पर स्थित है? नागार्जुन बांध आपको बताना है दोस्तों कौन सी वाली नदी पर स्थित है? ये गंगा पर या कृष्णा पर या कावेरी पर या नर्मदा पर? ये दोस्तों आपके यहाँ पर हो जाएगा कृष्णा नदी पर दोस्तों। ऑप्शन नंबर आपका बी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, स्वर्णिम चतुर्भुज योजना किसने चलाई थी दोस्तों? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। स्वर्णिम चतुर्भुज योजना दोस्तों जवाहरलाल नेहरू ने या इंदिरा गांधी ने या फिर अटल बिहारी वाजपेयी ने या फिर कोई नहीं। ये दोस्तों आपके यहाँ पर हो जाएगा अटल बिहारी वाजपेयी ने दोस्तों यहाँ पर चलाई थी। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, ऐसी अधातु जिसकी सतह दोस्तों चमकदार होती है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। आपने देखा होगा दोस्तों अधातुओं में दोस्तों नॉन मेटल में चमक नहीं पाई जाती बेसिकली, लेकिन इस तरह की अधातु आपको बतानी है जिसकी सतह ही चमकदार आपकी होती है दोस्तों। ये प्लास्टिक होगा, कोयला होगा, लकड़ी होगा या फिर आयोडीन। ये दोस्तों आपके यहाँ पर हो जाएगा आयोडीन। ऑप्शन नंबर आपका डी वाला सही हो जाएगा, आयोडीन दोस्तों। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, सोल्डर किसकी मिश्र धातु है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों आपका। सोल्डर आपको बताना है किसकी मिश्र धातु है, किसका मिक्सचर है दोस्तों। ये तांबा और जस्ता या फिर तांबा और टिन या सीसा और टिन या फिर कोई नहीं। ये दोस्तों आपका यहाँ पर हो जाएगा सीसा व टिन दोस्तों। ऑप्शन नंबर आपका सी वाला सही हो जाएगा। और यहाँ पर देखिए तांबा व जस्ता दोस्तों आपका काहे का होता है? ये आपका पीतल का होता है दोस्तों। और तांबा और टिन आपका काहे का होता है? ये आपका दोस्तों कांसे का होता है। तो एक क्वेश्चन आपके अवश्य आते हैं दोस्तों, इनमें से आपको तैयार कर लेंगे आप सभी को, मिश्र धातुओं को आपको बताने को आता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, ऐसी अधातु जो दोस्तों विद्युत का सुचालक हो। अब यहाँ पर देखिए बेसिकली दोस्तों आपके नॉन मेटल जो आपके होते हैं विद्युत के कुचालक होते हैं, लेकिन आपको इस तरह की धातु बतानी है जो अधातु बतानी है जो विद्युत की सुचालक हो। ये आयोडीन होगी दोस्तों, प्लास्टिक होगी, ग्रेफाइट होगी या फिर आयरन होगी। ये दोस्तों आपकी हो जाएगी ग्रेफाइट। ऑप्शन नंबर आपका सी वाला हो जाएगा, सही हो जाएगा दोस्तों। इसका इस्तेमाल पेंसिलों में भी दोस्तों किया जाता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, वायुमंडल में आर्द्रता मापने वाला यंत्र आपको बताना है दोस्तों।
अर्थात आपको एटमॉस्फेरिक दोस्तों एक मॉइस्चर मापने वाला, मेजर करने वाला आपको इंस्ट्रूमेंट बताना है। ये बैरोमीटर होगा, हाइग्रोमीटर होगा, लैक्टोमीटर होगा या सिस्मोग्राफ होगा। ये दोस्तों आपका यहाँ पर हो जाएगा हाइग्रोमीटर। ऑप्शन नंबर आपका बी वाला सही हो जाएगा, हाइग्रोमीटर। बैरोमीटर दोस्तों वायुमंडलीय दाब को मापने वाला हो गया, लैक्टोमीटर दुग्ध की शुद्धता को मापने वाला हो गया दूध की, और सिस्मोग्राफ भूकंप की तीव्रता को। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, मलेरिया से कौन सा अंग प्रभावित होता है? मलेरिया आपको पता होगा दोस्तों मादा एनाफिलीज के काटने से होता है, और इसमें कौन सा वाला अंग प्रभावित होता है आपको बताना है। ये आपका बैकबोन या यकृत या प्लीहा या दिमाग। ये दोस्तों आपके यहाँ पर प्लीहा प्रभावित होता है। ऑप्शन नंबर आपका सी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, निम्न में से कौन सा एक दूरी का मात्रक है? आपको दोस्तों यहाँ पर देखिए कौन सा आपका डिस्टेंस का आपको मात्रक बताना है कौन सा है इनमें से। या ये आपका दोस्तों प्रकाश वर्ष होगा या पाउंड होगा या ईंट होगा या टन होगा। यहाँ पर दोस्तों ये आपका यहाँ पर प्रकाश वर्ष हो जाएगा, जो लंबी दूरियों को मापने के लिए काम आता है दोस्तों, ग्रहों के बीच की दूरी को मापने के लिए काम आता है। तो ऑप्शन नंबर ए वाला आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, विश्व मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है दोस्तों? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, एक आपका यहाँ पर दिवस वाला अवश्य आता है। विश्व मानवाधिकार दिवस आपका 5 जून को या 19 मार्च को या 10 दिसंबर को या फिर 14 नवंबर को। ये आपका दोस्तों 10 दिसंबर को मनाया जाता है, तो ऑप्शन नंबर आपका सी वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, भारत के किस शहर को पर्ल सिटी के नाम से जाना जाता है दोस्तों? पर्ल सिटी आपको बताना है कौन सा वाला शहर है आपका, जयपुर, लखनऊ, दिल्ली, हैदराबाद। ये दोस्तों आपका यहाँ पर हैदराबाद हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी वाला आपका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, काजीरंगा कहाँ स्थित है? काजीरंगा दोस्तों अभ्यारण्य है, ये कहाँ पर स्थित है आपको बताना है। ये असम में, जयपुर में, देहरादून में या फिर बंगाल में। ये दोस्तों आपका यहाँ पर असम में स्थित है। ऑप्शन नंबर आपका ए वाला सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, नौटंकी कहाँ का लोक नृत्य है? नौटंकी दोस्तों आपको बताना है, ये राजस्थान का होगा, उत्तराखंड का होगा, असम का होगा या फिर उत्तर प्रदेश का। ये दोस्तों आपका यहाँ पर यूपी का हो जाएगा, उत्तर प्रदेश का। और यहाँ पर देखिए नौटंकी का दोस्तों आपका और भी सभी के आपको लोक नृत्य पता होने चाहिए दोस्तों। राजस्थान का घूमर होता है, उत्तराखंड का छलिया होता है, असम का बिहू होता है दोस्तों। तो सभी को आपको पता करना है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, 1857 का विद्रोह कहाँ से शुरू हुआ दोस्तों? देखिए दोस्तों आपका शुरुआती जो विद्रोह आपका माना जाता है वो आपका 1857 का माना जाता है। तो ये कहाँ से शुरू हुआ आपको बताना है, कोलकाता से या मेरठ से या दिल्ली से या महाराष्ट्र से। ये दोस्तों आपका यहाँ पर मेरठ छावनी से शुरू माना जाता है दोस्तों। ऑप्शन नंबर आपका बी वाला मेरठ सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए दोस्तों, प्रथम नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाला भारतीय आपको बताना है। प्रथम नोबेल प्राइज दोस्तों यहाँ पर किनको मिला आपको बताना है, रविंद्रनाथ टैगोर को या मदर टेरेसा को या सीवी रमन को या हरगोविंद खुराना को दोस्तों। ये दोस्तों यहाँ पर देखिए रविंद्रनाथ टैगोर को दोस्तों साहित्य के क्षेत्र में, लिटरेचर के फील्ड में दोस्तों प्रथम बार दिया गया था। तो ऑप्शन नंबर आपका ए वाला सही हो जाएगा।
तो ये थे दोस्तों आपके बेहद महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो आपने यहाँ पर देखे, बहुत ही खास क्वेश्चन दोस्तों जो आपके बार बार पूछे गए हैं, इनको आप तैयार कर लेंगे। और भी इस तरह के क्वेश्चन को हम लगातार आपको बताते रहेंगे, हमारे साथ भी बने रहेगा दोस्तों।